Hello guys and welcome to this video. मेरा नाम Manish chauhan और आज की इस वीडियो में आपसे बात करने जा रहा हूँ आपके सिलेबस के बारे में। तो जो भी बीटेक के स्टूडेंट्स हैं और अपना सिलेबस जानना चाहते हैं, क्योंकि कई लोग कंफ्यूज भी हैं कि आप पुराना वाला सिलेबस देख रहे हो जबकि आपको देखना चाहिए नया वाला, तो इस वीडियो को अच्छे तरीके से देखिए, क्योंकि इसमें सिर्फ आपको सिलेबस नहीं बताऊंगा, उसके सब्जेक्ट से थोड़ा सा आपको रूबरू भी कराऊंगा और आपको ये भी बताऊंगा कि कहाँ कहाँ से आपको पढ़ना चाहिए, कौन सी चीज़ें और कौन सी प्लेटफॉर्म्स आपके लिए इफेक्टिव हैं। अगर आपका सेशन स्टार्ट हो चुका है तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर आपका नहीं हुआ तो उससे ज़्यादा अच्छी बात है, क्योंकि आप पहले ही अवेयर हो जाओगे। तो स्टार्ट करते हैं फिर। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हमारे पास सात सब्जेक्ट्स हैं और सेवन सब्जेक्ट जो हैं ये थ्योरेटिकल सब्जेक्ट हैं, उनके बाद इनके प्रैक्टिकल भी दिए हुए हैं। तो आप ज़रा नाम देखिए, यहाँ पर अप्लाइड मैथमेटिक्स वन है, देन अप्लाइड फिजिक्स वन है, manufacturing process, electrical technology, human values, fundamental of computing, applied chemistry. ठीक है, ये सब्जेक्ट्स हैं। अब ये जो सब्जेक्ट हैं First semester के सब्जेक्ट हैं, फर्स्ट सेम के सब्जेक्ट। तो इन सब्जेक्ट को हमें देख के ये पता लगता है सबसे पहले कि भाई ये सारे के सारे सब्जेक्ट पढ़ने पड़ेंगे। और एक और चीज़ पता लगती है कि ये जो First semester के सब्जेक्ट हैं, अगर आप इनमें अच्छे मार्क्स लाओगे, ठीक है, अगर आप अच्छे मार्क्स लाओगे तभी आपकी ब्रांच अपग्रेड होगी। ब्रांच क्या होगी? अपग्रेड। तो कोई बच्चा अगर ईसी से सीएसई में जाना चाहता है या फिर सिविल से आईटी में जाना चाहता है, जो अपनी ब्रांच अपग्रेड कराना चाहता है, इसको मनपसंद ब्रांच नहीं मिली अपने कॉलेज में, तो वो इन सब्जेक्ट को अच्छे तरीके से पढ़ के अच्छे मार्क्स लाओ और कर दो। तो ये हमारे पास हो गया। अब यहाँ पर बात करेंगे टफनेस की कि कौन सा सब्जेक्ट टफ है। तो इन सब में अगर देखा जाए तो टफनेस की अगर मैं बात करूँ तो टफनेस में इलेक्ट्रिकल टेक्नोलॉजीज़ के आगे मैं टी लगा देता हूँ, जो बच्चों को थोड़ा टफ लगता है। उसके अलावा टफनेस की बात करूँ तो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस टफ लगता है। अब इलेक्ट्रिकल टेक्नोलॉजी टफ क्यों लगता है? क्योंकि बच्चों को यहाँ पर सर्किट सॉल्व करने में प्रॉब्लम होती है, तो ये इसलिए आपको टफ लगता है। उसके बाद मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस इसलिए टफ लगता है क्योंकि जो बुक्स यहाँ पर मैं बताने जा रहा हूँ, इसकी बुक्स बताऊंगा, वो काफ़ी मोटी बुक्स हैं और इतना टाइम नहीं होता कि उन बुक्स को पढ़ा जाए। और कौन से डायग्राम, डायग्राम भी बहुत सारे, कौन से स्पेसिफिक डायग्राम बनाऊँ मैं, है ना, क्योंकि दो बुक्स यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस की प्रेफर करते हैं या टीचर्स भी बताते हैं, ये भी समझ नहीं आता बच्चों को कि कौन सी बुक पढ़ूँ, क्योंकि दोनों ही काफ़ी बोरिंग लग रही होती हैं, तो इसलिए टफ हो जाता है और इसमें बैक आने के चांसेस हो जाते हैं। ठीक है, बाकी applied mathematics one, applied physics one ये आसानी से कर सकते हो, अगर आपको नॉर्मली थोड़ी सी नॉलेज भी है तो आप इसको ग्रेस्प कर लोगे। ठीक है, अप्लाइड केमिस्ट्री तो सिंपल है ही। फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटिंग के आपको अच्छे Notes चाहिए, अच्छे Notes, बुक से काम नहीं बनेगा, अच्छे Notes मिलेंगे तो टाइमली आप इसको कंप्लीट कर सकते हो। ठीक है, तो ये हमें पता लग गया कि कौन कौन सब्जेक्ट्स हैं। और उसके अलावा आप कहोगे कि ह्यूमन वैल्यूज़, ह्यूमन वैल्यूज़ कई लोग कहते हैं भाई इंग्लिश आती है तो ह्यूमन वैल्यूज़ हो जाएगा, लेकिन एक्चुअल में ह्यूमन वैल्यूज़ एक ऐसा सब्जेक्ट है जो थोड़ा समझ के चलना पड़ता है।
ठीक है। ये इतना आप इतना आसानी से मत लेना, माना कि आप इसमें पास हो जाओगे अगर नॉर्मली इंग्लिश भी आती है, लेकिन थोड़े से कॉन्सेप्ट जो होंगे जो आपके टीचर्स आपको लेक्चर प्रोवाइड करेंगे वो आपको अटेंड करने ही पड़ेंगे, तभी आपका काम बनेगा। ऐसा नहीं कि नॉर्मली बिना पढ़े आप अपने दिमाग से आप ये सब्जेक्ट का पेपर देने चले जाओ, इतना आप इसको ईजी मत समझना, ठीक है। तो ये हो गया। अब सारे सब्जेक्ट से हम अवेयर हो गए, फिर हम इनके प्रैक्टिकल वाइवा के बारे में बात करते हैं कि प्रैक्टिकल किस किस के हैं। अप्लाइड फिजिक्स का प्रैक्टिकल होने वाला है, इलेक्ट्रिकल टेक्नोलॉजी का प्रैक्टिकल होगा, workshop practice actually manufacturing process से जुड़ा हुआ ही है, ठीक है। इसमें आप बहुत सारी चीज़ें करोगे, ठीक है, वेल्डिंग करोगे, कारपेंट्री करोगे अगर आपके कॉलेज खुल जाते हैं सही टाइम पर तो। देन इंजीनियरिंग ग्राफिक्स, इससे बच्चों को बहुत ज़्यादा चिढ़ होती है क्योंकि इसमें शीट्स बनानी पड़ती हैं, लेकिन सिविल इंजीनियरिंग, मैकेनिकल इंजीनियरिंग के बच्चों को मज़ा आएगा इसमें। फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटिंग, ये आपके लिए इंटरेस्टिंग रहेगा, ये वाली लैब आपके लिए इंटरेस्टिंग रहेगी, फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटिंग, इसमें आपको मज़ा आएगा। देन अप्लाइड केमिस्ट्री में भी आपको बहुत मज़ा आएगा क्योंकि मुझे भी बहुत ज़्यादा मज़ा आया था। तो भाई ये हमने देख लिया अलग अलग सब्जेक्ट्स। अब अलग अलग सब्जेक्ट के बाद हम सिर्फ First semester के देख रहे हैं, तो आप यहाँ देखिए कि अप्लाइड मैथमेटिक्स वन, कोई भी अगर मैं यूनिट निकालूंगा है ना, तो आप देख सकते हो कि एक यूनिट के अंदर डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स डिस्कस किए गए हैं। मैं सिर्फ अप्लाइड मैथमेटिक्स वन से डिस्कस कर देता हूँ। तो अप्लाइड मैथमेटिक्स वन में आप देखिए कि डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स हैं और ये आप कई चीज़ें होंगी जिसमें आपको बहुत आसान लगेंगी, है ना, और कई चीज़ें होंगी जो आपको बहुत ज़्यादा मुश्किल लगेंगी। तो या तो आपके कॉलेज के टीचर आपको बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा रहे हो तो आपका काम बन जाएगा, ठीक है। नहीं तो आप बुक्स के बारे में हमेशा आप सोचते हो कि यार बुक्स से पढ़ लूँगा मैं अगर टीचर नहीं पढ़ाएंगे, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं होता। एक बुक भी आप तभी यूज़ कर सकते हो जब आपको इवन स्मॉल गाइडेंस तो मिले कि इस बुक को भी कैसे पढ़ना है, ठीक है। तो बुक जो है यहाँ पर आप वीपी मिश्रा प्रेफर करोगे, ठीक है, आपकी लाइब्रेरी में मिल जाएगी आपको, वीपी मिश्रा प्रेफर करोगे और वीपी मिश्रा से क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे, ठीक है। और बाकी आपके टीचर्स अच्छा पढ़ाते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। उसके अलावा अगर अच्छा नहीं पढ़ाते हैं तो अभी बताऊंगा कि क्या सोल्यूशन है। तो यहाँ पर आप देखो कि एक सब्जेक्ट को चार यूनिट में डिवाइड कर रखा है, यूनिट वन टू थ्री फोर, है ना, फोर यूनिट्स में डिवाइडेड है, नीचे आपकी बुक्स लिखी हुई है, ठीक है। ये सिलेबस आपको intrepid geeks की एप्लीकेशन पे मिल जाएगा, तो एप्लीकेशन जाके फटाफट से डाउनलोड कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। उसके अलावा आप अब डिस्कॉर्ड पर भी जुड़ सकते हो intrepid geeks से, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ पर आप बहुत अच्छे आपस में डिस्कशन करना, ठीक है। और intrepid geeks की ऐप का अलग से आपका फ़ायदा होगा। तो ये हम यहाँ पर हमने देखा कि यूनिट वाइज डिवाइडेड है, तो ये जो यूनिट वाइज डिवाइडेड है ये क्यों है, इसके बारे में भी बात कर लेता हूँ। तो ये जो यूनिट वन और यूनिट टू है, ठीक है, ये आपके सेशनल में आती हैं। सेशनल आपका जो एग्ज़ाम होता है, ठीक है, आपका जो एग्ज़ाम होगा उसको दो पार्ट में डिवाइड किया जाएगा, ठीक है, seventy five plus twenty five, hundred marks का एग्ज़ाम होगा। तो ये जो सेवेंटी फाइव मार्क्स होगा आपका, ये होगा एंड टर्म, ये एंड टर्म का एग्जाम होगा, जैसे बोर्ड का एंड टर्म होता था वैसी। ये जो 25 होगा ये यूनिट टेस्ट मान लो, इन यूनिट टेस्ट को ही हम क्या बोलते हैं, सेशनल। तो सेशनल में हमेशा आपकी ये यूनिट आती है, कुछ यूनिट जैसे यूनिट वन और टू आ गई। कई कॉलेज में दो सेशनल होते हैं, कई कॉलेज में आपका एक ही सेशनल होता है। तो अगर आपका एक ही सेशनल है तो सिर्फ यूनिट वन और टू आएगी, उसके बाद डायरेक्ट एंड टर्म होगा जिसमें चारों की चारों यूनिट आएंगी, ठीक है। इसमें पासिंग मार्क्स लाने के लिए फोर्टी मार्क्स ज़रूरी है। फोर्टी मार्क्स अगर आपके नहीं आए तो आपकी उसमें क्या आ जाएगी, बैक आ जाएगी, ठीक है, या फिर आपको ये बोल सकते हो कि दोबारा एग्जाम देना पड़ेगा रीअपेयर वाला, ठीक है। तो अगर किसी भी सब्जेक्ट में बैक आ जाती है तो भूल ही जाओ, फिर तो आपका अपग्रेड होगा ही नहीं वैसे भी। तो अच्छे तरीके से पढ़ना ज़रूरी है। तो यहाँ पर हमने मैथमेटिक्स की बात करी, अप्लाइड फिजिक्स वन की बात करूँ तो अप्लाइड फिजिक्स वन में भी यही सीन है। यहाँ पर इंटरफेरेंस और डाइफ्रैक्शन समझा रखा है, थोड़ा बहुत अगर आपने ट्वेल्थ में पढ़ा हो तो आपको आसान लगेगा, ठीक है। कई चीज़ें अब कई बच्चे सोचते हैं कि भाई मैं तो अलग ही ब्रांच है मेरी, यहाँ पर ये सारे सब्जेक्ट क्यों पढ़ रहा हूँ। तो कॉमन सिलेबस होता है, आपका सिलेबस क्या है, कॉमन हर एक ब्रांच का, तो कॉमन सिलेबस है, हर एक को ये सब्जेक्ट्स पढ़ने ही पड़ेंगे, ये इनका रूल है। हालांकि मेरे को अच्छा नहीं लगता लेकिन फिर भी ये रूल है। अप्लाइड फिजिक्स वन के लिए देवराज सिंह, ठीक है, देवराज सिंह बुक आती है अप्लाइड फिजिक्स वन के लिए, अगर आप बुक से पढ़ना चाहते हो, ठीक है। हालांकि मैं मेरे टाइम में मैं बुक से नहीं पढ़ा था, मैं नोट से पढ़ा था, और उस टाइम पे वीडियोस वगैरह कोई अवेलेबल भी नहीं थी यूट्यूब पर। अब तो अगर आप सर्च करोगे तो काफ़ी चीज़ें आपको मिल जाएंगी, लेकिन सेग्रीगेटेड फॉर्म में होंगी। देन मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के लिए, मैन्युफैक्चरिंग आप देखो अच्छे Notes की ज़रूरत है। आप देख सकते हो कितना वास्ट सिलेबस लग रहा है कि यार कितने ज़्यादा चीज़ें हैं यहाँ पर जो रट्टा मारना पड़ेगा, क्योंकि पूरा थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है, ठीक है। हालांकि मैं इन एक एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट की स्ट्रैटेजी बताऊंगा आपको आपके एग्जाम से पहले, ताकि आप इतना कंफ्यूज ना हो और आप अच्छे तरीके से एग्जाम दे के आ सको, ठीक है। नीचे बुक्स लिखी हुई हैं, तो यहाँ पर मैं अगर आपको दिखाऊँ तो दो बुक हैं, दोनों ही रिफ़र करने के लिए बोलूँगा मैं, लेकिन दोनों मोटी बुक हैं। एक तो रघुवंशी, एक पी एन राव है। ज़्यादातर बच्चे पी एन राव से पढ़ते हैं क्योंकि रघुवंशी काफ़ी मोटी बुक है भाई, ठीक है, तो काफ़ी मोटी बुक है। तो यहाँ पर पी एन राव ज़्यादातर प्रीफर करते हैं, लेकिन रघुवंशी में डायग्राम बहुत अच्छे दिए हुए हैं। देन इलेक्ट्रिकल टेक्नोलॉजी की बात करूँ तो इलेक्ट्रिकल टेक्नोलॉजी में भी चार यूनिट हैं। इसमें आपका काफ़ी टिपिकल लगता है बच्चों को, तो इसकी मैं लाइव क्लासेस भी कंडक्ट कराने वाला हूँ। अगर आप चाहते हैं कि लाइव क्लासेस में आप इंटरेस्टेड हैं तो intrepid geeks की एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए और वहाँ पर आप मैसेज कर दीजिए कि भाई मुझे लाइव क्लास लेनी है, ठीक है। तो लाइव क्लास में इलेक्ट्रिकल टेक्नोलॉजी की इसलिए कराऊंगा क्योंकि बच्चों को ये टफ लगता है। अभी मैं यूनिट वन और यूनिट टू की स्टार्ट करने जा रहा हूँ, ठीक है। तो अभी ये देखिए कि इसके अंदर अगर आपको बुक से पढ़ना है तो बुक से पढ़ने के लिए आप क्या करोगे, बुक्स यहाँ पर लिखी हुई है। यहाँ पर बुक कौन कौन सी लिखी हुई है आपकी, लिखी हुई है S N Singh, basic electrical technology, Chakraborty, है ना, ये बुक्स यहाँ पर आपकी लिखी हुई है। लेकिन बच्चे क्या करते हैं, बच्चे अलग से ही बुक पढ़ते हैं, जे बी गुप्ता, ठीक है। जे बी गुप्ता क्यों पढ़ते हैं, क्योंकि उसकी लैंग्वेज इनको समझ आ रही होती है। नॉर्मल जैसे एग्जाम में न्यूमेरिकल आते हैं वैसे ही उसमें दिए हुए होते हैं। ये जे बी गुप्ता आपको कंसेप्चुअली स्ट्रॉन्ग नहीं बनाएगी, लेकिन ये बुक पढ़ के आपके एग्जाम में अच्छे मार्क्स आ जाएंगे। हो सकता है आपको नेट पे भी मिल जाए, पीडीएफ की फॉर्म में आप डाउनलोड कर लेना अगर आपको नेट पे मिल जाए तो। तो ये जे बी गुप्ता ज़्यादातर बच्चे पढ़ते हैं। लेकिन आप चाहते हो कि भाई मेरे को तो बहुत स्ट्रॉन्ग होना है कंसेप्चुअली, क्योंकि आगे वाले सेमेस्टर में भी ये सब्जेक्ट काम आने वाला है, तो आप क्या करोगे, आप बी एल थरेजा बुक ले लोगे, अगर आप जेबी गुप्ता भी ले लो तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बी एल थरेजा बुक ले लोगे तो आप अच्छे न्यूमेरिकल्स प्रैक्टिस कर सकते हो। और उसके अलावा आप जो मैंने वीडियोस फ्री दे रखी हैं ऐप पर उनको देखिए, ठीक है। अदरवाइज़ अगर आप लाइव में इंटरेस्टेड हैं तो लाइव सेशन भी अटेंड कर सकते हैं। देन ह्यूमन वैल्यूज़ की बात करूँ तो human values and professional ethics, यहाँ पर आप देखो पूरा इंग्लिश नहीं है जो बच्चे सोचते हैं गलत, यहाँ पर काफ़ी चीज़ों के बारे में डिस्कस किया गया है जो बहुत अच्छी चीज़ें हैं। कई लोग इसको इग्नोर कर देते हैं लेकिन बहुत मस्त चीज़ें हैं, जैसे coexistence of sentient I and the material body. हालांकि काफ़ी स्पिरिचुअल सब्जेक्ट आपको लगेगा, ठीक है, ये हाँ ह्यूमन वैल्यूज़ काफ़ी स्पिरिचुअल लगेगा, ये भी मैं तो स्पिरिचुअल अवेयरनेस मिल रही है मेरे को ये सब्जेक्ट पढ़ के। तो अच्छे तरीके से पढ़ोगे तब, इग्नोर करोगे तो कुछ नहीं है, आपको लगेगा रद्दी सब्जेक्ट है। इसके लिए बुक्स की नहीं, Notes की ज़रूरत है और थोड़ी सी कॉमन सेंस और एक अच्छे टीचर की ज़रूरत है। देन उसके बाद हम पढ़ते हैं, आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर हमें क्या पता चलता है, ये तो ख़त्म ही नहीं हो गया तेरा भाई ह्यूमन वैल्यूज़। अब fundamentals of computing, fundamental of computing की बात करूँ तो आ, मैं सोच रहा हूँ इसके भी सेशंस कंडक्ट कराऊँ आपके, लेकिन अभी नहीं, अभी आप बताओ कमेंट सेक्शन में कि क्या फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटिंग के सेशन आपको ज़रूरी हैं, ठीक है। अगर आप बोलो कि ज़रूरी हैं तो मैं ज़रूर कंडक्ट कराऊंगा। सिंपल है, इसके लिए आपको अच्छे Notes की ज़रूरत है और अच्छे Notes आपको या तो नेट पर मिल जाएंगे या फिर सबसे अच्छी प्लेटफॉर्म तो intrepid geeks है ही। ऐसा नहीं बोल रहा कि भाई मेरी प्लेटफॉर्म है intrepid geeks जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि नेट पे ढूंढोगे ना तो सब सेग्रीगेटेड, दो जगह दो चीज़ें एक जगह मिलेंगी, दो चीज़ें दूसरी जगह। मैंने क्या कर दिया, सारी चीज़ों को इकट्ठा कर दिया और इकट्ठा करके एक साथ मैंने डाल दिया है ऐप पर। तो intrepid geeks की ऐप पर जाओ और ये Notes आपको मिल जाएंगे। उसके अलावा आप बोलोगे कि भाई हमें तो वीडियो सेशंस चाहिए तो वीडियो सेशन भी करवाऊंगा, लेकिन अभी फ़िलहाल आपका सेशन नया नया स्टार्ट हुआ है तो थोड़ा एक्सप्लोर करो। आप ये भी देखो कि टीचर्स आपको किस तरीके से पढ़ा रहे हैं, वो जो पढ़ा रहे हैं उनके भी Notes बनाओ आप, तो काम तो फिर और आसान हो जाएगा आपका। इसमें भी चार यूनिट्स हैं। कई लोग अगर आप चाह रहे हैं कि भाई बुक भी बता दो, ठीक है, तो बुक यहाँ देख लो, बुक यहाँ पर लिखी हुई है हालांकि Peter Norton, Peter Norton book से पढ़ सकते हो अगर आपको बुक की ज़्यादा लग रही है तो, तो ये आप पीटर नॉर्टन से पढ़ सकते हो। आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। अप्लाइड केमिस्ट्री मेरा तो फेवरेट सब्जेक्ट था ये, आपका पता नहीं क्योंकि कई लोगों की केमिस्ट्री चिड होती है। अप्लाइड केमिस्ट्री में फ्यूल्स है, है ना, फेज़ रूल है, यहाँ पर फ्यूल्स में न्यूमेरिकल मिलेंगे, फेज़ रूल एंड कैटलिस्ट में भी एक न्यूमेरिकल मिलेगा, लेकिन बाकी थ्योरेटिकल है। थर्ड यूनिट में आपको न्यूमेरिकल मिलेंगे, लेकिन सबसे अच्छी बुक जो यहाँ पर बात करें हम, सबसे अच्छी बुक है यहाँ पर इसको पढ़ने के लिए सुनीता रतन। अगर आप सुनीता रतन से भी पढ़ोगे तो किसी और चीज़ की ज़रूरत आपको नहीं है, ठीक है। हालांकि मैंने फ्री Study material में आपको फ्री वीडियोस प्रोवाइड कर रखी हैं, फ्री वीडियोस आपको मिल जाएंगे यूनिट वन की, ठीक है, ऐप पर, और आपका बहुत काम आसान हो जाएगा, आपको पता लग जाएगा कि मेरे को पढ़ना कैसे है। फ्री वीडियोज जाके देखो आप। अब यहाँ पर ये पता लग गया हमें, तो बाकी सब लैब है, लैब के बारे में एक डिस्कशन अलग से होगी। आई होप आपको सिलेबस के बारे में पता लग गया हो। कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें जब आपके दिमाग में ऐसे आएंगी कि भाई ये कैसे होता है वो कैसे होता है, तो ज़रूर आप कमेंट सेक्शन में बताओ, उसके ऊपर वीडियो मैं ज़रूर बनाऊंगा। आज की वीडियो के लिए इतना रखते हैं, अपनी नेक्स्ट वीडियो में।